हेलो फ्रेंड्स, आज हम मध्य भारत का सेशन कवर करेंगे। गुलाम वंश। आज हम गुलाम वंश से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ेंगे। पहले दिल्ली सल्तनत का गुलाम वंश। पहले हम गुलाम वंश के राजाओं का क्रम देख लेते हैं कि उनका क्रम किस प्रकार से रहा। गुलाम वंश का कार्यकाल 1206 से 1290 ईस्वी तक था। इसका संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक था, जिसका कार्यकाल 1206 से 1210 ईस्वी तक था। फिर उसके बाद आराम शाह, जो केवल आठ महीने के लिए शासक रहा। फिर इल्तुतमिश शासक बना, जिसका कार्यकाल 1211 से 1236 ईस्वी तक था। फिर रुकनुद्दीन फिरोज शाह, जिसका कार्यकाल कुछ ही महीनों के लिए था, 1236, यह एक अयोग्य शासक था। फिर रजिया सुल्तान, यह एकमात्र महिला सुल्तान थी जिनका कार्यकाल 1236 से 1240 ईस्वी तक रहा। फिर मुइजुद्दीन बहराम शाह, जिनका कार्यकाल दो वर्ष के लिए रहा। फिर अलाउद्दीन मसूद शाह, फिर नासिरुद्दीन महमूद और गयासुद्दीन बलबन, मुइजुद्दीन कैकुबाद और शमसुद्दीन कैमुर्स। शमसुद्दीन कैमुर्स इस वंश का अंतिम शासक था। इन सभी शासकों से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आज हम उनको देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, गुलाम वंश को किन निम्न में से किन नामों से जाना जाता था? तो इसका राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। गुलाम वंश को इलवरी वंश, मामूलक वंश और दास वंश के नाम से जाना जाता था। किन नामों से जाना जाता था? इलवरी वंश, मामूलक वंश और दास वंश। दूसरा प्रश्न है, गुलाम वंश की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर है 1206 ईस्वी। गुलाम वंश की स्थापना 1206 ईस्वी में हुई थी। और किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने मोहम्मद गौरी की मृत्यु के बाद गुलाम वंश की स्थापना की थी 1206 ईस्वी में, और यह मोहम्मद गौरी का एक गुलाम था। तीसरा प्रश्न है, गुलाम वंश ने कितने वर्षों तक शासन किया? तो इसका राइट आंसर है बी, चौरासी वर्षों। गुलाम वंश ने कुल चौरासी वर्षों तक शासन किया था और इसका कार्यकाल 1206 से 1290 ईस्वी तक था। इसके बाद खिलजी वंश आ जाता है। चौथा प्रश्न है, गुलाम वंश किस सन से लेकर किस सन तक चला था? तो इसका राइट आंसर है ए, 1206 से 1290 ईस्वी।
गुलाम वंश 1206 से 1290 ईस्वी तक चला था। पांचवा प्रश्न है, निम्न में से किसे तुर्की साम्राज्य का संस्थापक भी माना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ए कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक को तुर्की साम्राज्य का संस्थापक भी माना जाता है। मोहम्मद गौरी को भी तुर्की साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है और कुतुबुद्दीन ऐबक को। मोहम्मद गौरी के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने तुर्की साम्राज्य की अस्तित्वता को बनाए रखा और यह मोहम्मद गौरी का गुलाम था। छठा प्रश्न है, दिल्ली का पहला मुस्लिम शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर है सी कुतुबुद्दीन ऐबक। दिल्ली का पहला मुस्लिम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक था। कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली का पहला तुर्क शासक और तुर्क राज्य का संस्थापक माना जाता है। सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने पंजाब के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ संघर्ष किया था? तो इसका राइट आंसर है ताजुद्दीन एल्दोज। ताजुद्दीन एल्दोज ने पंजाब के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक से संघर्ष किया था। आठवां प्रश्न है, कुतुबुद्दीन के काजी का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर है ए फखरुद्दीन अजीज कुजी। कुतुबुद्दीन ऐबक के काजी का नाम फखरुद्दीन अजीज कुजी था। फखरुद्दीन अजीज कुजी ने ही कुतुबुद्दीन ऐबक को घुड़सवारी और धनुर्विद्या सिखाई थी। नौवां प्रश्न है, निम्न में से कौन कुरान खां के नाम से प्रसिद्ध हुआ था? तो इसका राइट आंसर है ए कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक कुरान खां के नाम से प्रसिद्ध था क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक बड़े ही सुरीले स्वर में कुरान पढ़ता था। दसवां प्रश्न है, मोहम्मद गौरी ने किसी शाही अस्तबल का अध्यक्ष नियुक्त किया था? तो इसका राइट आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक। मोहम्मद गौरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को शाही अस्तबल का अध्यक्ष नियुक्त किया था। ग्यारहवां प्रश्न है, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले कुतुबुद्दीन ऐबक ने किस शासक के अधीन मलिक एवं शिल्प सलार के पद पर कार्य किया था? इसका राइट आंसर है मोहम्मद गौरी।
दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले कुतुबुद्दीन ऐबक ने मोहम्मद गौरी के अधीन मलिक एवं सिपाह सलार के पद पर कार्य किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक को मोहम्मद गौरी ने उपराजसी शक्तियाँ एवं मलिक की उपाधि प्रदान की थी और यह मोहम्मद गौरी का गुलाम था। बारहवां प्रश्न है, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले कुतुबुद्दीन ऐबक कहाँ का गवर्नर था? तो इसका राइट आंसर है दिल्ली। दिल्ली का पद के सुल्तान का पद संभालने से पहले कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली का गवर्नर था। तेरहवां प्रश्न है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने निम्न में से कौन सी उपाधि धारण की थी? तो इसका राइट आंसर है डी, उपरोक्त सभी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने मलिक, सिपाह सलार और लाख बख्श की उपाधि धारण की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श इसलिए कहा जाता था क्योंकि वह लाखों रुपए का दान देता था। तेर चौदहवां प्रश्न है, कुतुबुद्दीन ऐबक का राज्याभिषेक किस सन में हुआ? तो इसका राइट आंसर है 1206 ईस्वी में। कुतुबुद्दीन ऐबक का राज्याभिषेक 1206 ईस्वी में हुआ। यह गुलाम वंश का संस्थापक माना जाता है और इसका कार्यकाल 1206 से 1210 ईस्वी तक था। इसके बाद आराम शाह राजा बनता है। पंद्रहवां प्रश्न है, निम्न में से किसने न अपने नाम के सिक्के चलवाए और न अपने नाम के खतवा पढ़वाए थे? तो इसका राइट आंसर है डी, कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने न अपने नाम के सिक्के चलवाए थे और न ही अपने नाम के खतवे पढ़वाए थे। इसने जो सिक्के पहले चल रहे थे उन्हीं को चलने दिए। सोलहवां प्रश्न है, कुतुबुद्दीन ऐबक के सहायक सेनापति बख्तियार खिलजी ने किस विश्वविद्यालय को नष्ट किया था? तो इसका राइट आंसर है ए, नालंदा विश्वविद्यालय। कुतुबुद्दीन ऐबक के सेनापति बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया था। जब ये बिहार के आक्रमण, बिहार और बंगाल के आक्रमण पर जा रहा था, तब इसने नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किया था। और नालंदा विश्वविद्यालय बिहार में स्थित है। सत्रहवां प्रश्न है, तुर्कों द्वारा भारत में बनाई गई पहली मस्जिद का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर है कुबल उल मस्जिद।
तुर्कों द्वारा भारत में बनाई गई पहली मस्जिद का नाम कुबल उल मस्जिद है। यह कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली में बनाई थी। अठारहवां प्रश्न, कुबल उल मस्जिद का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने सत्ताईस जैन व विष्णु मंदिर के स्थान पर किया था। यह कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है सी, दिल्ली में। कुतुबुद्दीन कुबल उल मस्जिद का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने सत्ताईस जैन व विष्णु मंदिर के स्थान पर किया था। यह दिल्ली में स्थित है। दिल्ली की कुबल उल मस्जिद के प्रांगण में प्रसिद्ध लौह स्मिथ चंद्र स्मृति में बनाया गया था। इंडो इस्लामिक कला का सबसे पहला उदाहरण कुबल उल मस्जिद है। उन्नीसवां प्रश्न है, अजमेर में स्थित अढ़ाई जिन की झोपड़ी का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका राइट आंसर है ए, कुतुबुद्दीन ऐबक। अजमेर में स्थित अढ़ाई दिन की झोपड़े का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। अढ़ाई जिन का झोपड़ा मस्जिद में प्रयुक्त प्रस्तर खंडों में हरिकेली नाटक के अंश अंकित हैं। बीसवां प्रश्न, कुतुबुद्दीन ऐबक ने किसकी याद में कुतुब मीनार की निर्माण कार्य प्रारंभ करवाया था? तो इसका राइट आंसर है बख्तियार काकी। कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक ने बख्तियार काकी की याद में कुतुब मीनार का निर्माण कार्य प्रारंभ करवाया था। बख्तियार काकी कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक के गुरु। कुतुब मीनार के पास ही महरौली प्लार प्रारंभिक रूप से उत्कृष्ट उत्कृष्ट गुणवत्ता की इस्पात के कारण प्रसिद्ध हैं। महरौली प्लार किस लिए प्रसिद्ध हैं? लौह इस्पात की उत्कृष्ट गुणवत्ता के कारण। लौह स्तंभ कुतुब मीनार भवन समूह दिल्ली में स्थित है। कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा मध्यकालीन सुल्तानों में सात शहर की स्थापना महरौली में की गई और महरौली दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, कुतुब मीनार दिल्ली में स्थित है, इसकी ऊंचाई क्या है? तो इसका राइट आंसर है ए, दो सौ चौंतीस मीटर या बहत्तर फीट या बहत्तर मीटर। कुतुब मीनार दिल्ली में स्थित है, इसकी ऊंचाई दो सौ चौंतीस फीट या बहत्तर मीटर है। इसे कुतुब मीनार इसे कुतुबुद्दीन ऐबक ने प्रारंभ करवाया और इसका निर्माण कार्य इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था और यह बख्तियार काकी की याद में बनाई गई थी। बाईसवां प्रश्न है, बारह सौ पाँच में खोशकर के विरुद्ध युद्ध में मोहम्मद गौरी का साथ किसने दिया था? तो इसका राइट आंसर है सी, दोनों।
बारह सौ पाँच में खुशकर के विरुद्ध युद्ध में मोहम्मद गौरी का साथ कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश ने दिया था और यह दोनों मोहम्मद गौरी के गुलाम थे। कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश। तेईसवां प्रश्न है, ताज उल मासिर के लेखक हजन हजम निजामी निम्न में से किसके दरबार के विद्वान थे? तो इसका राइट आंसर है ए कुतुबुद्दीन ऐबक। ताज उल मासिर के लेखक हसम निजामी कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबार के लेखक थे। चौबीसवां प्रश्न है, निम्न में से किसकी मृत्यु 1210 ईस्वी में चौहान खेलते वक्त लाहौर में हो गई थी? तो इसका राइट आंसर है बी कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु 1210 ईस्वी में चौहान खेलते वक्त लाहौर में हो गई थी। छब्बीसवां प्रश्न है, कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है बी लाहौर। कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा लाहौर में स्थित है। सत्ताईसवां प्रश्न, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान को दानशीलता एवं उदारता के कारण मिन्हाज के द्वारा हा, हातिम द्वितीय की संज्ञा दी गई थी? तो इसका राइट आंसर है बी कुतुबुद्दीन ऐबक। दिल्ली सल्तनत के कुतुबुद्दीन ऐबक को दानशीलता एवं उदारता के कारण मिन्हाज के द्वारा हाजिम द्वितीय की संज्ञा दी गई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाखी बख्श भी कहा जाता था क्योंकि वह लाखों रुपए का दान देता था। अट्ठाईसवां प्रश्न है, आराम शाह का शासन कितने समय तक रहा था? तो इसका राइट आंसर है ए आठ महीने। आराम शाह का शासन आठ महीने तक रहा था। यह कुतुबुद्दीन ऐबक का पुत्र था। यह एक अयोग्य शासक था, इसलिए आराम शाह की हत्या इल्तुतमिश ने कर दी। उनतीसवां प्रश्न है, इल्तुतमिश ने अपनी राजधानी लाहौर से कहाँ स्थानांतरित की थी? तो इसका राइट आंसर है बी दिल्ली। इल्तुतमिश ने अपनी राजधानी लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक के समय उसकी राजधानी लाहौर थी और जब इल्तुतमिश राजा बना तो उसने अपनी राजधानी लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित की। तीसवा प्रश्न है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इल्तुतमिश को कितने में खरीदा था? तो इसका राइट आंसर है ए एक लाख जीतल।
कुतुबुद्दीन ऐबक ने इल्तुतमिश को एक लाख जीतल में खरीदा था। इकतीसवां प्रश्न, सुल्तान बनने के समय इल्तुतमिश कहाँ का गवर्नर था? तो इसका राइट आंसर है बी बदायूं। सुल्तान बनने से पहले इल्तुतमिश बदायूं का गवर्नर था और बदायूं उत्तर प्रदेश में स्थित है। बत्तीसवां प्रश्न, खोखर के विरुद्ध युद्ध में इल्तुतमिश से प्रभावित होकर मोहम्मद गौरी ने इसे कौन सा पद दिया था? तो इसका राइट आंसर है सी अमीरुल उमरा। खोखर के विरुद्ध युद्ध में इल्तुतमिश से प्रभावित होकर मोहम्मद गौरी ने अमीरुल उमरा का पद दिया था। तैंतीसवां प्रश्न है, तराइन का तीसरा युद्ध 1215 से 1216 ईस्वी में इल्तुतमिश और एल्दोज के बीच हुआ था। इसमें कौन विजयी हुआ था? तो इसका राइट आंसर है ए इल्तुतमिश। तराइन का तीसरा युद्ध 1215 से 1216 ईस्वी में इल्तुतमिश और एल्दोज के बीच हुआ था। इसमें इल्तुतमिश विजयी हुआ था। और तराइन का मैदान कहाँ स्थित है? हरियाणा के कुरुक्षेत्र के पास, जहाँ पानीपत का मैदान स्थित है उसी के पास तराइन का मैदान स्थित है। तराइन का प्रथम युद्ध पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान विजयी हुए थे। और तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच हुआ था, जिसमें मोहम्मद गौरी विजयी हुआ था। चौंतीसवां प्रश्न है, बारह सौ उनतीस ईस्वी में बगदाद के खलीफा मुस्तानसीर बिल्लाह ने किसे सुल्तान और खिलाफत की उपाधि प्रदान की थी? इसका राइट आंसर है बी इल्तुतमिश। बारह सौ उनतीस ईस्वी में बगदाद के खलीफा मुस्तानसीर बिल्लाह ने इल्तुतमिश को सुल्तान और खिलाफत की उपाधि प्रदान की थी। और इल्तुतमिश का कार्यकाल बारह सौ ग्यारह ईस्वी से बारह सौ छत्तीस ईस्वी तक चला था। यह गुलाम वंश का तीसरा राजा था। कुतुबुद्दीन ऐबक संस्थापक था। उसके उसके बाद आराम शाह आठ महीने के लिए राजा बनता है। फिर उसके बाद इल्तुतमिश शासक बनता है। पैंतीसवां प्रश्न है, बगदाद के खलीफा से खिलगत मिलने के बाद इल्तुतमिश ने कौन सी उपाधि धारण की थी? इसका राइट आंसर है नासिर अमीन उल मोमिन। बगदाद के खलीफा से खिलगत मिलने के बाद इल्तुतमिश ने नासिर अमीर उल मोमिन की उपाधि धारण की थी। छत्तीसवां प्रश्न, शुद्ध अरबी सिक्के सर्वप्रथम किसने चलवाए थे? चांदी का टंका 175 ग्रेन और तांबे का जीतल सर्वप्रथम किसने चलवाए थे? तो इसका राइट आंसर है बी इल्तुतमिश।
शुद्ध अरबी सिक्के सर्वप्रथम इल्तुतमिश ने चलवाए थे। इल्तुतमिश ने चांदी का टंका 175 ग्राम व तांबे का जीतल नाम के सिक्के चलवाए थे। सैंतीसवां प्रश्न है, इल्तुतमिश ने निम्न में से किन प्रणालियों को लागू किया था? तो इसका राइट आंसर है सी, दोनों। इल्तुतमिश ने इक्ता प्रणाली और तुर्कान ई चहलगानी प्रणालियों को लागू किया था। इक्ता प्रणाली का अर्थ है वेतन के बदले अपने सैनिकों को भूमि देना, और तुर्कान ई चहलगानी चालीस सरदारों का एक समूह था। अड़तीसवां प्रश्न, प्रथम सुल्तान जिसने दुआब की आर्थिक क्षमता समझी वह कौन था? तो इसका राइट आंसर है ए, इल्तुतमिश। इल्तुतमिश वह प्रथम सुल्तान था जिसने दुआब की आर्थिक क्षमता समझी थी। उनतालीसवां प्रश्न, भारत में पहला मकबरा इल्तुतमिश ने दिल्ली में बनवाया था। यह मकबरा किसकी याद में बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर है नासिरुद्दीन महमूद या सुल्तान गरीब। भारत में पहला मकबरा इल्तुतमिश ने दिल्ली में बनवाया था। यह मकबरा नासिरुद्दीन महमूद या सुल्तान गढ़ी की याद में बनवाया गया था। नासिरुद्दीन महमूद इल्तुतमिश का पुत्र था और यह पहले कहाँ का शासक था? नासिरुद्दीन महमूद बंगाल का शासक था। चालीसवां प्रश्न, नीचे दी गई इमारतों का निर्माण इल्तुतमिश ने करवाया, इनके सही स्थान का मिलान कीजिए। बदायूं की जामा मस्जिद, अतारकिन का दरवाज़ा, हौजे सुल्तानी। बदायूं की जामा मस्जिद है उत्तर प्रदेश में, अतारकिन का दरवाज़ा नागौर राजस्थान में और हौजे सुल्तानी दिल्ली एक कोहना में। तो इसका राइट आंसर है डी। बदायूं की जामा मस्जिद उत्तर प्रदेश में स्थित है, अतारकिन का दरवाज़ा नागौर राजस्थान में स्थित है और हौज सुल्तानी दिल्ली एक कोहना में स्थित है। इकतालीसवां प्रश्न, इल्तुतमिश का मकबरा स्क्री शैली से निर्मित होने वाला भारत का पहला मकबरा है, यह कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है दिल्ली। इल्तुतमिश का मकबरा स्क्री शैली से निर्मित होने वाला भारत का पहला मकबरा है, यह दिल्ली में स्थित है। कुतुब मीनार विश्व विरासत स्थल में इल्तुतमिश की कब्र है और यह स्क्री शैली से निर्मित होने वाला भारत का पहला मकबरा है। भारत की पहली मस्जिद कुबल उल मस्जिद है, जिसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था।
बयालीसवां प्रश्न है, इल्तुतमिश का अंतिम अभियान कहाँ का था? तो राइट आंसर है डी बामियान। इल्तुतमिश का अंतिम अभियान बामियान का था। तैतालीसवां प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत का उद्धारक कौन था? तो इसका राइट आंसर है सी इल्तुतमिश। दिल्ली सल्तनत का उद्धारक इल्तुतमिश था। इसने महत्वपूर्ण प्रशासनिक कार्यों को किया और चंगेज खां से रक्षा की थी इसने। इसकी सूझबूझ के कारण चंगेज खां की दिल्ली सल्तनत से रक्षा हुई थी। चवालीसवां प्रश्न, चंगेज खां ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में भारत की सीमा पर आक्रमण किया था? तो इसका राइट आंसर है बी इल्तुतमिश। चंगेज खां ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए इल्तुतमिश के शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था। चंगेज खां इल्तुतमिश के समकालीन था। पैंतालीसवां प्रश्न है, निजामुद्दीन जुनैदी वजीर था। तो इसका राइट आंसर है सी इल्तुतमिश का। निजामुद्दीन जुनैदी इल्तुतमिश का वजीर था। चालीसवां प्रश्न है, सुल्तान इल्तुतमिश के शासनकाल में न्याय चाहने वाले व्यक्ति को क्या पहनना पड़ता था? ए लाल वस्त्र। सुल्तान इल्तुतमिश के शासनकाल में न्याय चाहने वाले व्यक्ति को लाल वस्त्र पहनना पड़ता था। रजिया ने लाल वस्त्र पहनकर जनता से न्याय मांगा था। सैंतालीसवां प्रश्न, निम्न में से किस सुल्तान ने मिन्हाज और इसामी जैसे विद्वान को राजश्रय प्रदान किया था? तो इसका राइट आंसर है बी इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने मिन्हाज और इसामी जैसे विद्वानों को राजश्रय प्रदान किया था। अड़तालीसवां प्रश्न, ख्वाजा मुद्दीन चिश्ती की दरबार को किसने बनवाया था? तो इसका राइट आंसर है इल्तुतमिश ने। और यह कहाँ स्थित है? अजमेर में। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह को इल्तुतमिश ने बनवाया था और यह भारत में चिश्ती संप्रदाय के संस्थापक कहे जाते हैं। दिल्ली में मदरसाए मुअज्जिन नामक मदरसे की स्थापना इल्तुतमिश ने की थी। उनचासवां प्रश्न, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। इसका राइट आंसर है डी मलिक जानी। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार मलिक जानी को नियुक्त किया था। पचासवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने ईरान की राजतंत्रीय परंपराओं को ग्रहण किया तथा उन्हें भारतीय वातावरण में संवयित किया था? तो इसका राइट आंसर है बी इल्तुतमिश।
इल्तुतमिश ने ईरान की राजतंत्रीय परंपराओं को ग्रहण किया तथा उन्हें भारतीय वातावरण में समन्वयित किया था। इक्यानवा प्रश्न, अब हम इल्तुतमिश के बारे में कुछ अन्य तथ्य देख लेते हैं। इल्तुतमिश की बचपन का नाम अलतमस था। इल्तुतमिश का पूरा नाम शमसुद्दीन इल्तुतमिश था। इल्तुतमिश के पिता का नाम इलम खां, जो एक इलवरी तुर्क जनजाति का था। इल्तुतमिश शमसी वंश का था। किस वंश का? शमसी वंश का। इल्तुतमिश 1211 ईस्वी को गद्दी पर बैठा और इसकी मृत्यु 1236 ईस्वी को हो गई थी। टंकों पर टकसाल का नाम अंकित कराने की प्रथा का प्रारंभ इल्तुतमिश ने करवाया था। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की पहली महिला सुल्तान कौन थी? तो इसका राइट आंसर है डी, रजिया सुल्तान। भारत की पहली महिला सुल्तान रजिया सुल्तान थी और यह इल्तुतमिश की पुत्री थी। इल्तुतमिश के बाद फिरोज शाह राजा बनता है, लेकिन वह एक अयोग्य शासक था। फिर जनता के जनता के द्वारा फिरोज शाह को हटाकर रजिया सुल्तान राजा बनती हैं। बानवा प्रश्न, रजिया सुल्तान ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो इसका राइट आंसर है डी, उदमत उल निलवा। रजिया सुल्तान ने उदमत उल निस्वा की उपाधि धारण की थी। रजिया सुल्तान के सिक्कों पर यह उपाधि अंकित थी। तिरपनवा प्रश्न, रजिया सुल्तान ने अपने समय में कौन सा अभियान किया था? तो इसका राइट आंसर है ए, रणथंभौर। यह राजस्थान में स्थित है। रजिया सुल्तान ने अपने समय में बारह सौ छत्तीस सैंतीस ईस्वी में रणथंभौर का अभियान किया था और रजिया सुल्तान का कार्यकाल बारह सौ छत्तीस ईस्वी से बारह सौ चालीस ईस्वी तक था। चौवन नंबर प्रश्न, रजिया सुल्तान ने किसे अमीर ए आखुर नियुक्त किया था? तो इसका राइट आंसर है डी, याकूत। रजिया सुल्तान ने याकूत को अमीर ए आखुर नियुक्त किया था, अर्थात अश्वशाला का अध्यक्ष। पचपनवा प्रश्न, रजिया सुल्तान की शादी किससे हुई थी? तो इसका राइट आंसर है ए, अल्तुनिया। रजिया सुल्तान की शादी अल्तुनिया के साथ हुई थी। अल्तुनिया उस समय भटिंडा का राज्यपाल था।
छप्पनवा प्रश्न, 1240 ईस्वी में डाकुओं के द्वारा रजिया की हत्या कहाँ कर दी गई? तो इसका राइट आंसर है बी, कैथल, हरियाणा। 1240 ईस्वी में डाकुओं के द्वारा रजिया की हत्या कैथल, हरियाणा में कर दी गई थी। संतावनवा प्रश्न, तुर्क सरदारों द्वारा नायब ए मामूलात का पद किसके द्वारा बनाया गया था? तुर्क सरदारों द्वारा नायब ए मामूलात का नया पद बनाया गया था। इस पद पर सबसे पहले किसे बैठाया गया था? तो इसका राइट आंसर है बी, एटगिन। तुर्क सरदारों द्वारा नायब ए मामूलात का पद बनाया गया था। इस पद पर सबसे पहले एटगिन को बैठाया गया था। यह पद मुइजुद्दीन बहराम शाह के समय में बना था, जिसका कार्यकाल दो वर्षों के तक था और यह रजिया सुल्तान के बाद राजा बना था। छप्पनवा प्रश्न, अंठावनवा प्रश्न, बलबन को किसके काल में हांसी का अख्तर प्राप्त हुआ था? तो इसका राइट आंसर है बी, अलाउद्दीन मसूद शाह। इसका कार्यकाल बारह सौ छियालीस, बारह सौ बयालीस से बारह सौ छियालीस ईस्वी तक था। उन बलबन को अलाउद्दीन मसूद शाह के समय में हांसी का अख्तर प्राप्त हुआ था। अलाउद्दीन मसूद शाह ने अपना अमीर हाजिब गयासुद्दीन बलबन को नियुक्त किया था और रजिया सुल्तान के शासनकाल में बलबन अमीर ए शिकार के पद पर था। तो धीरे धीरे बलबन उच्च पद पर प्राप्त हुआ और आखिरी में वह सुल्तान बनता है। उनसठवां प्रश्न, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? तो इसका राइट आंसर है नासिरुद्दीन महमूद। दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन नासिरुद्दीन महमूद का प्रधानमंत्री था और बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह भी नासिरुद्दीन महमूद से कराया करवाया था। इसका कार्यकाल बारह सौ छियालीस ईस्वी से बारह सौ छियासठ ईस्वी तक था। सातवां प्रश्न है, बारह सौ उनचास ईस्वी में नासिरुद्दीन महमूद ने किसे उलुग खां की उपाधि प्रदान की थी? तो इसका राइट आंसर है बलबन। बल बारह सौ उनचास ईस्वी में नासिरुद्दीन महमूद ने बलबन को उलुग खां की उपाधि प्रदान की थी और नासिरुद्दीन महमूद का कार्यकाल बारह सौ छियालीस ईस्वी से बारह सौ छियासठ ईस्वी तक था।
इकसठवां प्रश्न, निम्नलिखित सुल्तानों में से कौन एक इल्तुतमिश की संतान नहीं है किंतु उसके वंश का अंतिम उत्तराधिकारी था? तो इसका राइट आंसर है डी नासिरुद्दीन महमूद। नासिरुद्दीन महमूद इल्तुतमिश की संतान नहीं है किंतु उसके वंश का अंतिम उत्तराधिकारी था। और इल्तुतमिश किस वंश का था? शमसी वंश। उसने दिल्ली सल्तनत पर शमसी वंश की नींव डाली थी और यह उस वंश का अंतिम शासक था। यह उसके भाई का पुत्र था। बासठवां प्रश्न है, जमी पैबोस और सिजदा प्रथा का प्रचलन किसने किया था? तो इसका राइट आंसर है बी बलबन। जमी पैबोस और सिजदा प्रथा का प्रचलन बलबन ने किया था। नासिरुद्दीन महमूद की अचानक मृत्यु के बाद बलबन राजा बनता है और यह बारह सौ छियासठ ईस्वी में गद्दी पर बैठता है। तिरसठवां प्रश्न है, दीवान ए अर्ज सैन्य विभाग की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर है बी बलबन। दीवान ए अर्ज अर्थात सैन्य विभाग की स्थापना बलबन ने की थी। दीवान ए अर्ज का अर्थ है सैन्य विभाग। चौसठवां प्रश्न, निम्न में से कौन सा सुल्तान है जो स्वयं को नायब ए खुदाई या ईश्वर का प्रतिनिधि कहता था? उसका राइट आंसर है गयासुद्दीन बलबन। गयासुद्दीन बलबन ऐसा सुल्तान है जो स्वयं को नायब ए खुदाई या ईश्वर का प्रतिनिधि कहता था और यह बारह सौ छियासठ ईस्वी में दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठा था। पैंसठवां प्रश्न है, दिल्ली का पहला सुल्तान कौन है जिसने सीमा रेखा या सीमांत रेखा का निर्धारण किया था? तो इसका राइट आंसर है डी गयासुद्दीन बलबन। दिल्ली का पहला सुल्तान गयासुद्दीन बलबन था जिसने सीमा रेखा या सीमांत रेखा का निर्धारण किया था। छियासठवां प्रश्न है, दिल्ली का पहला सुल्तान कौन था जिसने राजत्व सिद्धांत राजत्व का सिद्धांत लागू किया था? तो इसका राइट आंसर है डी गयासुद्दीन बलबन। दिल्ली का पहला सुल्तान गयासुद्दीन बलबन है जिसने राजत्व का सिद्धांत लागू किया था। सड़सठवां प्रश्न है, किस सुल्तान को दिल्ली सल्तनत का द्वितीय संरक्षक माना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ए गयासुद्दीन बलबन। गयासुद्दीन बलबन को दिल्ली सल्तनत का द्वितीय संरक्षक माना जाता है। इसने मंगोलों के आक्रमण से दिल्ली की रक्षा की थी।
यह एक अच्छा सेनापति भी था। अड़सठवां प्रश्न है, भारत में प्रथम मकबरा जो शुद्ध इस्लामी शैली में निर्मित हुआ था किसका है? तो इसका राइट आंसर है बलबन का मकबरा। बलबन का मकबरा भारत में प्रथम मकबरा है जो शुद्ध इस्लामी शैली से निर्मित हुआ था। यह मकबरा प्रथम वास्तविक मेहराब से निर्मित होने वाला मकबरा है। इसमें पहली बार मेहराब का प्रयोग हुआ था और यह कहाँ स्थित है? दिल्ली में स्थित है। उनहत्तरवां प्रश्न है, निम्न में से किन कार्यों को बलबन द्वारा किया गया? तो एक बार कार्य देख लेते हैं। नौराज नौरोज के त्योहार का आरंभ किया, जिल्ल इलाही की उपाधि धारण की, लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया, तुर्कान ए चहलगामी का विलास विनाश किया, फारसी के प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो एवं अमीर हसन बलबन के दरबार में रहते थे। तो यह उपरोक्त सभी बातें बलबन के बारे में सही हैं। तो इसका राइट आंसर है डी। ऊपर दिए गए सभी कार्यों को बलबन द्वारा ने करवाया था। बलबन के बारे में अन्य तथ्य, इसके बारे में कुछ अन्य तथ्य हैं जिनको हम हम अभी देख लेते हैं। बलबन अपने को अफरासियाब का वंशज मानता था। सुल्तान बलबन में ने अपने दरबार का फारसी पद्धति में गठन किया था। किस पद्धति में? फारसी पद्धति में। बलबन ने जिल्ली इलाही की उपाधि धारण की थी। सुल्तान कैकुबाद ने मुइजुद्दीन की उपाधि धारण की थी। यह बलबन के बाद उसका उत्तराधिकारी था। अमीर हसन को भारत का सादी भी कहा जाता था। बलबन के समय में बंगाल का विद्रोह करने वाला गवर्नर कौन था? तुगरिक खां था। बलबन एक ऐसा शासक था जिसने सीमा विस्तार की नीति नहीं अपनाई थी। बलबन दिल्ली सल्तनत का पहला ऐसा शासक था जिसने गैर इस्लामी प्रथाओं का भी प्रचलन किया था। सत्तरवा प्रश्न है, गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर है बी, शमसुद्दीन कैमुर्स। गुलाम वंश का अंतिम शासक शमसुद्दीन कैमुर्स था। बलबन के बाद कैकुबाद राजा बनता है, फिर उसके बाद शमसुद्दीन कैमुर्स, और यह गुलाम वंश का ग्यारहवां राजा था। इकहत्तरवा प्रश्न, गुलाम वंश के अंतिम शासक की हत्या किसने की थी? तो इसका राइट आंसर है ए, अलाउद्दीन खिलजी। गुलाम वंश के अंतिम शासक की हत्या जलालुद्दीन खिलजी ने की थी।
इसने शमसुद्दीन कैमोस की हत्या करके गुलाम गुलाम वंश का विनाश किया था और दिल्ली सल्तनत पर खिलजी वंश की नींव डाली थी। इस, इसने 1290 ईस्वी में शमसुद्दीन कैमोस की हत्या की थी। आज हमने गुलाम वंश से संबंधित महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ा।